नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, देख सकते हैं लिखा हुआ है All India Institute of Medical Sciences New Delhi, AIIMS New Delhi की ये ऑफिशियल वेबसाइट है। फाइनली एम्स द्वारा Nursing ऑफिसर की पोस्ट के लिए वैकेंसीज यहाँ पे आ चुकी है। नॉर्सेट 2021 नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा भी हुआ है online registration for the recruitment of nursing officer recruitment common eligibility test NORCET 2021 session has been started. तो दोस्तों नॉर्सेट 2021 के लिए रिक्रूटमेंट के प्रोसेस यहाँ पे स्टार्ट कर दी गई और पूरा भर्ती विज्ञापन आ भी चुका है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं रिक्रूटमेंट का ये सेक्शन है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही इस पर आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे नीचे की तरफ आ जाना है और यहाँ पे लिखा है Nursing ऑफिसर, तो इस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे इस पर आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जानकारी मिल जाएगी nursing officer recruitment common eligibility test NORCET 2021। तो इस पर आपको फाइनल क्लिक आपको यहाँ पे कर देना है। तो दोस्तों आगे का पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है और इसी पेज पे माध्यम से आप लोगों को अप्लाई करना है। न्यू रजिस्ट्रेशन की क्लिक आपको यहाँ पे लिंक दे दी गई, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे, रजिस्ट्रेशन कराएंगे, फिर आप लोग अप्लाई करेंगे और भर्ती का जो विज्ञापन है आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। एडवर्टीज़मेंट यहाँ पे लिखा हुआ है और भर्ती के विज्ञापन के लिए आपको फाइनली इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों ये नोटिफिकेशन यहाँ पे ओपन हो चुका है और ध्यान से आप लोग यहाँ पे देख लें। सबसे पहले हेडिंग लिखा है AIIMS New Delhi, AIIMS New Delhi द्वारा NORCET means nursing officer recruitment common eligibility test 2021 के लिए ये नोटिफिकेशन नंबर आपको दिया जा रहा। 16 अक्टूबर 2021 को ये जानकारी ऑफिशियली वेबसाइट पे आपको दे दी गई। इसमें दोस्तों लिखते हैं Nursing ऑफिसर की पोस्ट है, लेवल सेवन सीपीसी पे मैट्रिक्स, वेतन आपको यहाँ पे दिया जाएगा। बेहतरीन सैलरी पैकेज है, चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये पर मंथ बेसिस पे आपको सैलरी मिलेगी। इसके साथ साथ चार हज़ार छः सौ रुपये का ग्रेड पे भी आपको दिया जाएगा। ग्रुप बी की ये वैकेंसी है और एम्स न्यू दिल्ली के अंतर्गत ये वैकेंसी को यहाँ पे निकाला जा रहा है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अप्लाई करने के लिए क्या-क्या योग्यता आप लोगों को इसमें चाहिए। तो सबसे पहले आपको जो यहाँ पे इंफॉर्मेशन है, जो भी कैंडिडेट्स Bsc Nursing वाले हैं आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें, या फिर आपके पास Bsc Nursing सिंपल है, ऑनर्स है, तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। किसी भी राज्य का, किसी भी स्टेट का Nursing काउंसिल में आप लोग यहाँ पे रजिस्ट्रेशन रखते हो। पोस्ट बेसिक Bsc Nursing वाले कैंडिडेट भी यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों Bsc Nursing और Bsc honours, post basic BSc nursing वाले सभी कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई करें और किसी भी राज्य का, किसी भी स्टेट का Nursing काउंसिल में रजिस्ट्रेशन होना भी आप लोगों का ज़रूरी है।
और Bsc Nursing और पोस्ट बेसिक Bsc Nursing वाले कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। और जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे डिप्लोमा रखते हैं Gnm का, आप लोग भी यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। और आप लोगों को यहाँ पे किसी भी राज्य का, किसी भी स्टेट का Nursing काउंसिल में रजिस्ट्रेशन है, बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें। और दो साल का कार्य अनुभव आप लोगों को चाहिए यदि आप लोग Gnm वाले कैंडिडेट्स हैं। और 50 बेडेड के हॉस्पिटल के अंतर्गत आप लोगों का ये एक्सपीरियंस होना आपका ज़रूरी है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं जो अगली इन्फॉर्मेशन है वो आपकी एज लिमिट को लेकर है। तो जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे 18 से 30 साल की उम्र वाले हैं, आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और जो कैंडिडेट्स यहाँ पे रिजर्व कैटेगरी के हैं, आपको एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा। अब दोस्तों जो अगली इन्फॉर्मेशन दी जा रही है नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की, तो उसके लिए एनेक्शर वन, तो टेबल आपको यहाँ पे दी गई। टेबल नंबर वन में आपको नंबर ऑफ वैकेंसी के बारे में इंफॉर्मेशन दे दी गई, तो उसको यहाँ पे बढ़ जाते हैं। तो दोस्तों इसी नोटिफिकेशन में आपको सेवेंथ नंबर का पेज है, इसमें आपको बोला जा रहा है list of AIIMS where number of post for recruitment of nursing officer will be notified in due course of time. तो आपको वैकेंसीज़ के बारे में कुछ समय में इंफॉर्मेशन दी जाएगी, नोटिफाई आप लोगों को कर दिया जाएगा। और आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं सारे एम्स के बारे में इंफॉर्मेशन दे दी गई और इन सभी एम्स के अंतर्गत सभी पोस्ट को इंक्लूड कर लिया जाएगा और नंबर ऑफ वैकेंसी के बारे में बाद में जानकारी दी जाएगी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अप्लाई किस तरीके से करना है, लास्ट डेट यहाँ पे क्या रहेगी। तो सबसे पहले जो इन्फॉर्मेशन आपको दी जा रही है एप्लीकेशन फ़ीस की, तो जनरल और ओबीसी कैंडिडेट्स जो हैं तीन हज़ार रुपये का फ़ीस का पेमेंट आपको ये करना होगा। शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब जो ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं ढाई हज़ार रुपये का फ़ीस का पेमेंट आप लोग करेंगे। पीडब्ल्यूडी जो कैंडिडेट्स हैं आपके लिए कोई भी फ़ीस नहीं है और यहाँ पे आपके लिए फ़ीस माफ़ यहाँ पे रहेगी। तो फ़ीस काफ़ी यहाँ पे ज़्यादा है और अगर आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं तो इतना फ़ीस का पेमेंट आप लोगों को करना ही होगा। और जो भी फ़ीस का माध्यम है आप लोग debit card, credit card, net banking, तो इनके माध्यम से आप लोग अप्लाई कर दें। फ़ीस यहाँ पे नॉन रिफंडेबल फ़ीस यहाँ पर रहेगी, एक बार फ़ीस का पेमेंट हो गया तो वापस आपको नहीं मिलेगा, नॉन रिफंडेबल ये यहाँ पे रहने वाली है। और दोस्तों जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के हैं आप लोगों को यहाँ पे फ़ीस वापस कर दी जाएगी। और यहाँ पे लिखा हुआ है application fee of schedule caste schedule tribe candidates who appear in the examination will be refunded after declaration of result. तो रिजल्ट डिक्लेयर हो जाने के बाद आप लोगों को फ़ीस वापस कर दी जाएगी, लेकिन आपको एग्ज़ाम देना ज़रूरी है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अगली इन्फॉर्मेशन जो है एग्ज़ाम आपका लिया जाएगा। तो यहाँ पे लिखा है online CBT mode examination date, तो 20 नवंबर 2021 शनिवार के दिन आप लोगों का ऑनलाइन एग्ज़ाम लिया जाएगा।
अब दोस्तों लास्ट में बात कर लेते हैं अप्लाई करने के लिए वेबसाइट क्या है, लास्ट डेट यहाँ पे क्या रहेगी। तो ऑनलाइन मोड में आपको अप्लाई करना है, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसके माध्यम से आवेदन करेंगे। 16 अक्टूबर से ये फॉर्म भरना यहाँ पे शुरू हो चुके हैं और 30 अक्टूबर तक आप लोग अप्लाई कर दें। शाम के पाँच बजे तक का समय आप लोगों को यहाँ पे दिया जा रहा है। तो दोस्तों पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की, उम्मीद करता हूँ अपडेट आप सभी लोगों को यहाँ पे मिल गया होगा। AIIMS NORCET वैकेंसी यहाँ पे आ चुकी है, all India मेल और फीमेल कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। ये अपडेट कैसा लगा जरूर बताइएगा, लाइक कर दें इस वीडियो को। सबसे पहले इस वीडियो को यहाँ पे लाइक करें, इस मेहनत को लाइक जरूर करें। अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को बता दें कि नॉरसेट की वैकेंसी आ चुकी है। इस वीडियो को आप लोग अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को शेयर आप लोग यहाँ पे जरूर करें। अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने सभी व्हाट्सएप के जितने भी फ्रेंड्स हैं सभी लोगों को ये वीडियो आप लोग शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर लें। यदि कोई इन्फॉर्मेशन आगे आती है तो अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें और आगे की वैकेंसी की डिटेल इसी तरीके से पाते रहें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.